नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ट्रिक पॉइंट में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में अप्रैल माह के प्रमुख दिवस को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि आपको यह सब आसानी से याद हो सके। तो देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है विश्व ऑटिज्म दिवस, जो कि 2 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर ऑटिज्म में शब्द छिपा हुआ है टू, ठीक है, और टू में कर लेते हैं तो टू शब्द मिल जाएगा, टू यानी दो की बात हो रही है। साथ ही साथ जो ऑटो है वह यातायात के काम में आता है और इस महीने में एक शब्द लिखा हुआ है अब के बाद रेल, ठीक है, अप्रैल रेल, तो रेल भी यातायात के साधन में काम आता है, यानी ऐसा कह सकते हैं कि ऑटो और रेल दोनों यातायात के साधन के काम में आते हैं। तो रेल से हो गया अप्रैल और ऑटो में और टू शब्द लिखा हुआ है तो टू यानी दो, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि विश्व ऑटिज्म दिवस या फिर इसको बोलते हैं विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है, दो अप्रैल को, ठीक है। अब इसके बाद है अगला अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, जो कि चार अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर खदान की बात हो रही है तो आपको पता है कि जो खदान होती हैं उनके आसपास से हमेशा रेल निकाली जाती है, जिससे कि उस खदान से जो भी चीज़ें निकलती हैं उनको आसानी से दूसरे स्थान तक पहुंचाया जा सके। आपने देखा होगा चाहे वह लोहे की खदान हो या फिर कोयले की खदान हो, खदानों के पास से अक्सर ही रेलगाड़ियाँ निकलती हैं, ठीक है। और आपने ये भी देखा होगा कि खदानों में बहुत ज़्यादा चोरियाँ होती हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे चीज़ें जो होती हैं वह बहुत ज़्यादा मात्रा में पड़ी होती हैं, तो चोरियाँ भी ज़्यादा होती हैं खदानों में। तो चोर फॉर चार, ठीक है, यानी चार हो गया, और रेल निकलती है खदानों के पास से तो रेल से अप्रैल, अर्थात चार अप्रैल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि चार अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है राष्ट्रीय समुद्री दिवस, जो कि पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर समुद्र की बात हो रही है तो याद करने के लिए समुद्र को कर लेते हैं महासागर। अगर मैं आपसे पूछूं कि विश्व में यानी पूरी धरती पे कितने महासागर हैं, तो आप बोलेंगे पांच महासागर हैं। कौन कौन से? हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, आर्कटिक महासागर, अंटार्कटिक महासागर और अटलांटिक महासागर, ठीक है, पांच महासागर हैं। और अगर कोई इन महासागरों में फंस जाए तो क्या करेगा? प्रे करेगा, अर्थात वह प्रे करेगा भगवान से कि उसको बचा लें भगवान, या फिर कोई भी बचा ले, उसकी मदद करे। क्यों? क्योंकि जाहिर सी बात है कोई महासागर है तो उससे तैरा तो जा नहीं सकता इतना ज़्यादा महासागर, तो प्रे करेगा अगर वह पांचों महासागरों में से किसी भी महासागर में फंस गया तो प्रे फॉर अप्रैल, ठीक है, अब प्रे प्रे तो अप्रैल हो जाएगा, और पांच महासागर हैं तो पाँच से पाँच अप्रैल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि पाँच अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय समुद्री दिवस। अब अगला पॉइंट है विश्व स्वास्थ्य दिवस, जो कि सात अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर स्वास्थ्य की बात हो रही है, अर्थात हमारे हेल्थ की बात हो रही है। और हेल्थ कब अच्छा रहता है? जब हम अच्छी अच्छी चीज़ों का सेवन करते हैं। यानी ऐसा कह सकते हैं कि हम पूरी तरह से शरीर को जो भी चीज़ें चाहिए, चाहे वो पौष्टिक आहार हो, प्रोटीन हो, कोई भी चीज़ चाहिए, तो अगर हम लोग उनका निरंतर सेवन करते रहते हैं तो हमारा स्वास्थ्य कैसा रहेगा? अच्छा रहेगा। और हमेशा भगवान से हम लोग प्रे भी करते रहते हैं कि हमारा स्वास्थ्य कैसा रहे, अच्छा रहे। तो प्रे फॉर अप्रैल और सेवन करते रहते हैं तो सेवन यानी सात की बात हो रही है, सात को सेवन भी बोलते हैं इंग्लिश में। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, सात अप्रैल को। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है विश्व होम्योपैथी दिवस, जो कि 10 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर होम्योपैथी में शब्द लिखा हुआ है एक होम और दूसरा शब्द लिखा हुआ है पैथी। तो पैथी को याद करने के लिए कर लेते हैं पति। तो यहाँ पर आपको पता है कि होम में किसका राज होता है, महिलाओं का राज होता है। तो पति का हाल क्या होता है, एक दास जैसे होता है, है ना। घर में जो है वह हमेशा महिलाओं का राज ही चलता है। तो पति की स्थिति कैसी होती है, दास जैसी होती है। तो दास से दस हो गया, ठीक है। और आप अप्रैल याद करना चाहते हैं तो आपको पता है कि दास क्या करता है, हमेशा अपने मालिक से प्रे करता है। तो प्रे फॉर अप्रैल, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है, दस अप्रैल को। वैसे मैं आपको बता दूँ कि यह केवल याद करने के लिए है, तो आप इसको किसी और ढंग से मत सोचिएगा, ठीक है। एक फ़नी तरीका है जिससे कि आपको यह चीज़ें आसानी से याद रह सकें। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, जो कि 11 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर सुरक्षित में सुर शब्द लिखा हुआ है और आपको पता है कि जो सुर है वह किससे संबंधित है, गाने से संबंधित है। और 11 में शब्द क्या लिखा हुआ है, गा रहा, गा रहा, ग्यारह, ठीक है। तो दोनों मैच करते हैं, तो गा रहा है तो जाहिर सी बात है कि सुर से गा रहा होगा, तो सुर से क्या हो गया, सुरक्षित। और मातृत्व में माता शब्द लिखा है, तो आपको पता है कि जो माता होती हैं वह सबसे ज़्यादा अपने बच्चों के लिए प्रे करती हैं कि बच्चे कैसे रहें, हमेशा अच्छे रहें, ठीक है, और उनकी उम्र कैसी हो, लंबी हो। तो माता हमेशा प्रे करती हैं भगवान से सबसे ज़्यादा, तो प्रे से अप्रैल, ठीक है। और माता और सुर से सुरक्षित मातृत्व दिवस। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि 11 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस, जो कि 12 अप्रैल को मनाया जाता है। तो 12 जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, 12 बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर शब्द लिखा हुआ है अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान, यानी मानव क्या कर रहा है, अंतरिक्ष में उड़ रहा है। अब अंतरिक्ष में उड़ रहा है तो जाहिर सी बात है कि ट्रेवल कर रहा है, तो ट्रेवल ट्वेल्व ट्वेल्व ट्रेवल दोनों मैच करते हैं। और अंतरिक्ष में उड़ रहा है तो जाहिर सी बात है कि ऊपर उड़ रहा है, तो ऊपर फॉर अप्रैल। ट्रेवल कर रहा है ऊपर तो ट्रेवल फॉर ट्वेल्व और ऊपर फॉर अप्रैल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि 12 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस, ठीक है। क्योंकि मानव अंतरिक्ष में उड़ान कर रहा है यानी ट्रेवल कर रहा है, और कहाँ ट्रेवल कर रहा है, ऊपर ट्रेवल कर रहा है, तो ऊपर फॉर अप्रैल और ट्रेवल फॉर ट्वेल्व, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है विश्व कला दिवस, जो कि 15 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर कला को याद करने के लिए कर लेते हैं काला, ठीक है। यानी कोई भी व्यक्ति था, पहले वह गोरा होके गया और जब बाहर से आया तो काला वापस आया, तो जाहिर सी बात है कि कोई ना कोई दाग धब्बा जो कि काला कलर का होगा उसके चेहरे पर लग गया होगा। तो अब वह क्या करेगा, जो दाग धब्बा यानी काला कलर उसके चेहरे के ऊपर लगा हुआ है उसको वह पानी से साफ करेगा, है ना। अगर काला दाग लग जाता है तो क्या करते हैं, उसको पानी से साफ करते हैं, और दाग काला जो लगा हुआ है वो कहाँ लगा हुआ है, उसके चेहरे के ऊपर लगा हुआ है। तो ऊपर फॉर अप्रैल और पानी फॉर पनिदरा अर्थात पंद्रह, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है, पंद्रह अप्रैल को, ठीक है। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है भारतीय रेल परिवहन दिवस, जो कि सोलह अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर सोलह को याद करने के लिए कर लेते हैं क्या, छोरा, ठीक है, यानी छोड़ने की बात हो रही है। और आपको पता है कि रेल में अगर कोई व्यक्ति चढ़ता है एक स्टेशन से तो वह दूसरे स्टेशन क्या करती है, छोड़ती है। तो छोड़ने फॉर छोरा अर्थात सोलह, ठीक है, सोलह छोरा। और आपको पता है रेल से अप्रैल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर शब्द ही महीने का लिखा हुआ है। तो अप्रैल अर्थात रेल जो है वह एक स्थान से दूसरे स्थान छोड़ती है, तो छोड़ने से सोलह यानी सोलह अप्रैल। तो भारतीय रेल परिवहन दिवस कब मनाया जाता है, सोलह अप्रैल को। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है विश्व हीमोफीलिया दिवस, जो कि सत्रह अप्रैल को मनाया जाता है। तो हीमोफीलिया में ही के बाद शब्द क्या लिखा हुआ है, माफ़ी शब्द लिखा हुआ है, यानी माफ़ी मांगने की बात हो रही है। अब माफ़ी कौन मांगेगा, कोई भी दुश्मन होगा या फिर ऐसा कहिए कि कोई गलती कर रहा है तो वही माफ़ी मांगेगा। तो ऐसा एक तरीके से मान लेते हैं कि दो लोगों के बीच युद्ध हुआ और एक व्यक्ति हार गया, तो अब हारने वाला व्यक्ति माफ़ी मांग रहा है कि मैंने गलती की आपसे युद्ध करके, अब मुझे माफ़ कर दीजिए। हमेशा प्रे करता है कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरी जान बख्श दीजिए। तो प्रे कर रहा है, माफ़ी मांग रहा है, तो प्रे फॉर अप्रैल और माफ़ी फॉर हीमोफीलिया। अब माफ़ी कौन मांगेगा, मैंने बताया शत्रु मांगेगा, तो शत्रु फॉर सत्रह अर्थात सत्रह अप्रैल, प्रे से अप्रैल था तो सत्रह अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, विश्व हीमोफीलिया दिवस। ये ट्रिक आपको आसानी से याद रहेगी, जब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप हंड्रेड परसेंट सही करके आओगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है विश्व धरोहर दिवस, जो कि 18 अप्रैल को मनाया जाता है। तो धरोहर में धरा शब्द लिखा हुआ है, यानी कोई भी चीज़ है वह रखी हुई है, रखने को धरना भी बोलते हैं। बोले ना कि कोई भी चीज़ मैंने वहाँ धर दी है या फिर कोई भी चीज़ मैंने वहाँ रख दी है। अब वो चीज़ धरी कब तक रहेगी, जब तक कि कोई भी व्यक्ति उसको वहाँ से ऊपर नहीं उठा लेता है ना। उठाना, अठाना, ठीक है, तो उठाना, अठारह, ठीक है, दोनों एक दूसरे से मैच करते हैं, तो आप इसको याद रखिएगा। और ऊपर उठा रहा है कोई व्यक्ति तो ऊपर फॉर अप्रैल, ठीक है, अप्रैल, अप्रैल, तो दोनों याद रखिएगा। हालांकि इसकी कोई अच्छी ट्रिक मैं नहीं बना पाया हूँ, लेकिन फिर भी हिंट आपके लिए काफ़ी है। तो 18 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, विश्व धरोहर दिवस। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है विश्व यकृत दिवस या फिर लीवर दिवस, जो कि 19 अप्रैल को मनाया जाता है। तो लीवर में शब्द लिखा हुआ है ली के बाद वर, वर यानी वरदान की बात हो रही है, और वरदान कौन देता है, हमेशा ऊपर वाला देता है, तो ऊपर से अप्रैल हो गया, ठीक है। और लीवर को याद करने के लिए कर लेते हैं लवर। लवर क्या होता है कि लवर जो है वो एक दूसरे को कैसे लगते हैं, वो नाइस लगते हैं। ऐसा कह सकते हैं कि दोनों एक दूसरे को अच्छे लगते हैं, नाइस लगते हैं, नाइस यानी अच्छा, तो ओ नाइस फॉर उन्नीस, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि उन्नीस अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, विश्व लीवर दिवस। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है सिविल सेवा दिवस, जो कि 21 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर सेवा की बात हो रही है और सेवा करने से क्या होता है, व्यक्ति हमेशा दुआ देते हैं, है ना। अगर आप किसी की सेवा करोगे तो वो आपके लिए प्रे करेंगे भगवान से कि हमेशा इनके जीवन में अच्छा हो, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि हमेशा दुआ देते हैं कि हमेशा अच्छा हो सामने वाले के साथ जिसने मदद की है, अर्थात जिसने सेवा की है, तो दुआ देते हैं। दू व दो फॉर दो और व फॉर वन, दो और वन यानी इक्कीस। और प्रे करते हैं, दुआ देते हैं, एक ही चीज़ है, प्रे फॉर अप्रैल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि कौन सा दिवस, यहाँ पर जो सिविल सेवा दिवस है वह कब मनाया जाता है, इक्कीस अप्रैल को। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है पृथ्वी दिवस, जो कि 22 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यह तो बहुत ही आसान है याद करना, क्योंकि आपको पता है कि पृथ्वी को वसुधा भी बोलते हैं, है ना। वसुधा जो है वह पृथ्वी का पर्यायवाची है, तो वसुधा में वाइस शब्द छिपा हुआ है, वसुधा वाइस, ठीक है, तो दोनों एक दूसरे के कॉमन है, तो आप ऐसे याद रखिएगा। और अगर आप अप्रैल को याद करना चाहते हैं तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो हमारे पैर होते हैं वह हमेशा वसुधा के ऊपर ही रखे रहते हैं, ठीक है। तो रखे रहते हैं क्या हमेशा पैर वसुधा के ऊपर, तो पैर फॉर अप्रैल और वसुधा यानी पृथ्वी की बात। तो बाईस अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अब अगला पॉइंट है विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस, जो कि तेईस अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर कॉपी और राइट इनको साथ में ले लेते हैं। आपको पता है कि कॉपी में अगर राइट कर दें तो वो हमारे लिए पुस्तक की तरह ही काम करती है। कोई भी चीज़ है तो पुस्तक में भी लिखा होता है और कॉपी में भी अगर राइट कर दें, लिख दें तो वो भी पुस्तक की तरह ही कार्य करेगी। तो अगर कॉपीराइट को याद कर लेंगे तो पुस्तक अपने आप याद हो जाएगा। अच्छा, कॉपी में राइट करने की बात हो रही है तो मतलब हमारा टेस्ट भी हो सकता है, हो सकता है हमारा टेस्ट हो तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कॉपी में राइट कर रहे हैं, यानी कॉपी में लिख रहे हैं जिससे कि हम लोग टेस्ट में पास हो जाएं। तो टेस्ट फॉर तेईस, ठीक है, तेईस टेस्ट, तो आपको ये दोनों कॉमन शब्द मिलेंगे। बाकी आपको टेस्ट से कोई भी शब्द नहीं आएगा, ना बाईस आएगा, ना इक्कीस आएगा, ना तेरह आएगा, हमेशा तेईस ही शब्द आएगा। तो तेईस और टेस्ट, टेस्ट हो रहा है यानी कॉपी के ऊपर राइट कर रहे हैं, अर्थात कॉपी के ऊपर राइट करने शब्द से हमको ऊपर शब्द मिलेगा और ऊपर से अप्रैल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि तेईस अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, विश्व पुस्तक या फिर कॉपीराइट दिवस मनाया जाता है। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, जो कि 24 अप्रैल को मनाया जाता है। तो पंचायती राज में एक तो पंचायत में चाय शब्द लिखा हुआ है तो चाय से कर लेते हैं चाय बीस, ठीक है, चौबीस चाय बेच, ठीक है। बाकी आपको चाय से चौबीस के अलावा कोई भी शब्द नहीं मिलेगा, तो चाय से चौबीस याद आ जाएगा। और राज को याद करने के लिए कर लेते हैं राजा, तो राजा का स्थान ऊपर होता है तो ऊपर फॉर अप्रैल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है, चौबीस अप्रैल को। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है विश्व मलेरिया दिवस, जो कि 25 अप्रैल को मनाया जाता है। तो ये याद करना बहुत ही आसान है, क्योंकि आपको पता है कि मलेरिया किससे फैलता है, मच्छर से फैलता है, यानी मच्छर काटे और ऊपर उड़ गए तो हमको वह मलेरिया दे जाते हैं। तो ऊपर फॉर अप्रैल हो जाएगा। और आपको पता है कि मच्छर के पंख होते हैं ना, तभी तो वह ऊपर उड़ पाते हैं। और पंख किनके होते हैं, पक्षियों के भी होते हैं, तो पक्षी फॉर पच्चीस। तो ऐसा कह सकते हैं कि मच्छर हमको काट के पक्षी की तरह ऊपर उड़ जाते हैं, तो ऊपर फॉर अप्रैल और पक्षी से पच्चीस। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि पच्चीस अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस, ठीक है। विश्व मच्छर दिवस तो हो नहीं सकता कि मच्छर आपको याद आएगा, तो मलेरिया ही याद आने वाला है।
अब अगला पॉइंट है विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, जो कि 26 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ पर बुद्धि की बात हो रही है, आपको पता है कि जिसकी बुद्धि बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि जो व्यक्ति अच्छा है अपनी बुद्धि की तरफ से, बुद्धि उसकी तेज है, तो उसकी अलग ही छवि समाज में बनती है, है ना। जिसकी बुद्धि अच्छी है उसकी छवि अलग ही बनती है। तो छवि फॉर 26। और बुद्धि कहाँ पाई जाती है? तो शरीर के सबसे ऊपर वाले हिस्से में, यानी दिमाग पे, तो ऊपर फॉर अप्रैल। तो 26 अप्रैल हो गया। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया जाता है? 26 अप्रैल को, ठीक है। अब अगला पॉइंट है विश्व भर में कार्यस्थल पर सुरक्षा एवं स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है 28 अप्रैल को। तो इसको याद करने के लिए आपको थोड़ा सा कुछ अलग तरीके से सोचना होगा। मान लीजिए कोई व्यक्ति कहीं पे कार्य कर रहा है, तो उस कार्य स्थल में क्या हुआ कि कोई भी चीज़ ऊपर से टूट के गिर जाती है, ठीक है। मान लीजिए कोई भी ऐसा स्थान है कि वहाँ से ऊपर से चीज़ें टूट कर नीचे गिर गई व्यक्ति के ऊपर, तो जाहिर सी बात है जान को खतरा है। तो इसीलिए बोल रहा है कार्य स्थल में सुरक्षा, तो ऊपर से कोई भी चीज़ ना टूटे ऐसी सुरक्षा रखिए, ठीक है। तो ऊपर फॉर अप्रैल और टूटने में शब्द लिखा टू और एट, टू एट यानी अट्ठाईस और ऊपर फॉर अप्रैल यानी अट्ठाईस अप्रैल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि अट्ठाईस अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व भर में कार्यस्थल पर सुरक्षा एवं स्वास्थ्य दिवस, याद रहेगा। अब इस वीडियो का लास्ट पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस, जो कि 29 अप्रैल को मनाया जाता है। तो सबसे पहले अप्रैल को याद करने के लिए मैं आपको बता दूं कि जो नृत्य होता है वह पैरों से किया जाता है, तो पैर फॉर अप्रैल। अच्छा, 29 में ऊ के बाद शब्द क्या लिखा हुआ है? नतीस, उनतीस, तो नती को कर लेते हैं नृत्य, ठीक है, नति नृत्य। तो आपको ऐसे आसानी से मिल जाएगा शब्द कि 29 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस। जैसे आपको 23 में टेस्ट शब्द दिख रहा था, टेस्ट और यानी कॉपी और राइट की बात हो रही है, ठीक वैसे ही 24 में चाय शब्द दिख रहा था, तो चाय से पंचायती दिवस दिख रहा था। तो वैसे ही आपको 29 में नृत्य शब्द दिख जाएगा। तो आपको ऐसे सभी दिवस को याद रखना है। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इससे पहले जनवरी, फरवरी और मार्च माह के दिवस को याद नहीं किया ट्रिक के माध्यम से, तो उसकी वीडियो पहले से अपलोड है, आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग एमसीक्यू टेस्ट की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि विश्व लीवर दिवस कब मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, भारतीय रेल परिवहन दिवस कब मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। और लास्ट क्वेश्चन आपके लिए है कि विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है। तो इन चारों क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट करके बताने हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।